इसको याद कैसे करेंगे? अब देखो P Q L I, P Q L I का पी, पी से क्या होता है? पहला, पहला का मतलब वन, तो हम याद कर लेंगे वन ईयर, पहला साल या वन ईयर। अब वन ईयर में दोनों चीज़ हो जाएंगी, पहला तो life expectancy at the age of one year और दूसरा वन से एक और चीज़ हो जाएगी death within the age of one year, यानी कि इन्फेंट डेथ। तो दो तो हमको यही याद हो गए पी से, that is life expectancy at the age of one year और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। फिर इसका दूसरा बच्चा PQLI का एल आई, तो एल आई से क्या होता है? L I is for literacy. तो मेन तीन कंपोनेंट कौन कौन से हैं PQLI के? पी फॉर पहला, तो पहले से हो जाएगा life expectancy at the age of one year और पहले से एक और चीज हो जाएगी that is infant mortality. L I जो है, एल आई से क्या हो जाएगा? एल आई से हो जाएगा लिटरेसी। तो ये तीन चीजें PQLI में आपको पता होनी चाहिए, ठीक।